नमस्कार, Study Zone में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको हरियाणा के एग्ज़ाम्स में बार-बार पूछे गए hindi vyakaran के समास और उनके भेद विस्तार पूर्वक बताऊंगी। जल्द ही हमारी और भी वीडियोस आने वाली हैं। अगर आप हमारी नई वीडियोस की अपडेट पाना चाहते हैं तो Study Zone को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। आज का आपका टॉपिक है समास। समास दो शब्दों के मेल से बना है, सम जमा आस। सम का अर्थ है संक्षिप्त या पास पास और आस का अर्थ है कथन या शब्द, यानी कि समास का शाब्दिक अर्थ है संक्षिप्त कथन या शब्द। संक्षिप्तीकरण को समास कहते हैं। संक्षिप्तीकरण क्या होता है? शॉर्ट फॉर्म, यानी कि छोटा कर देना। दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बने एक स्वतंत्र यानी सार्थक शब्द को समास कहते हैं। जब दो या दो से अधिक शब्द मिल जाते हैं तो उनसे जो सार्थक शब्द बनता है उसको समास कहते हैं। समास में दो पद होते हैं, एक पहला पद जिसको पूर्व पद बोलते हैं और एक दूसरा पद जिसको उत्तर पद बोलते हैं। जैसे दया का सागर का क्या हो गया? दया सागर। इसमें जो का है ये एक विभक्ति है, यानी कि कारक चिन्ह है जिसका लोप हो गया है। दूसरा क्या हो जाता है, इसमें परिवर्तन आ जाते हैं, यानी कि विकार आ जाते हैं। जैसे काठ की पुतली, इसका समास हो गया कठपुतली, इसमें काठ का कठ बन गया, यानी कि एक विकार उत्पन्न हो गया। तो समास में दो ही चीजें होती हैं, या तो विभक्तियों का लोप हो जाता है, कारक चिन्हों का लोप हो जाता है, या फिर कोई विकार उत्पन्न हो जाता है। समास के भेद। समास के छह भेद होते हैं। पहला है द्वंद्व समास, दूसरा dwigu samas, तीसरा tatpurus samas, चौथा कर्मधारय समास, पांचवा avyayeebhaw samaas और छठा बहुव्रीहि समास। पदों की प्रधानता के आधार पर भी समास का वर्गीकरण किया जा सकता है। समास रचना में दो पद होते हैं, पहले को पूर्व पद और दूसरे को उत्तर पद कहते हैं। तो पूर्व पद प्रधान होता है avyayeebhaw samaas में, उत्तर पद प्रधान होता है तत्पुरुष, कर्मधारय और dwigu samas में। दोनों पद प्रधान होते हैं द्वंद्व समास में और कोई भी पद प्रधान नहीं होता, वो होता है बहुव्रीहि समास, जिसमें कोई तीसरा ही अर्थ निकल के आता है। तो पदों के आधार पर भी इनका वर्गीकरण किया जा सकता है। और आपका इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि बताइए पूर्व पद प्रधान कौन से समास में है, तो आपका आंसर होगा avyayeebhaw samaas.
समास का पहला भेद है द्वंद्व समास। जिस समास में पूर्व पद और उत्तर पद दोनों ही प्रधान हो, अर्थात दोनों का ही स्वतंत्र रूप से अर्थ निकलता हो तथा विग्रह करने पर और, अथवा, या, एवं लगता हो, वह द्वंद्व समास कहलाता है। यानी कि जिसमें पहले वाला पद और दूसरे वाला पद दोनों ही प्रधान हो और जब हम उनका सामासिक विग्रह करें तो उसके बीच में और, अथवा, या, एवं आदि शब्द आए। इसकी पहचान है दोनों पदों के बीच में प्राय योजक चिन्ह यानी कि हाइफन का प्रयोग होता है। जैसे उदाहरण से समझिए, माता पिता, इसका सामासिक विग्रह होगा माता और पिता। राम कृष्ण, इसका सामासिक विग्रह होगा राम और कृष्ण। भाई बहन का सामासिक विग्रह होगा भाई और बहन। पाप पुण्य का सामासिक विग्रह होगा पाप और पुण्य। सुख दुख का सामासिक विग्रह होगा सुख और दुख। तो इसकी यही पहचान है कि जब हम सामासिक विग्रह करेंगे तो इनके बीच में और, अथवा, या या फिर एवं आएगा और ये बीच से योजक चिन्ह यानी कि हाइफन से जुड़े हुए होते हैं। समास का दूसरा भेद है द्विगु समास। जिस समास में पूर्व पद यानी कि पहले वाला पद संख्यावाचक हो, द्विगु समास कहलाता है। इसकी पहचान है कि इसमें हमें समूह का ज्ञान होता है। जैसे उदाहरण से समझिए, नवरत्न, इसका सामासिक विग्रह होगा नौ रत्नों का समूह। त्रिभुवन, तीन भुवनों का समूह। शतमंजिल, सात मंजिलों का समूह। सप्तद्वीप, सात द्वीपों का समूह। यानी कि इसमें पहले वाला पद आपको संख्यावाचक मिलेगा, वहां होगा द्विगु समास। समास का तीसरा भेद है tatpurus samas. जिस समास में उत्तर पद यानी कि बाद वाला पद प्रधान हो और दोनों पदों के बीच में परसर्ग यानी कि कारक चिन्हों का लोप रहता हो, कारक चिन्ह छुपे हुए रहते हो, वहां tatpurus samas होता है। जैसे उदाहरण से समझिए, दिनचर्या का सामासिक विग्रह होगा दिन की चर्या, यहाँ पे की जो है वो कारक चिन्ह है। नीति निपुण, नीति निपुण का सामासिक विग्रह होगा नीति में निपुण, यहाँ में कारक चिन्ह है। आत्मविश्वास का सामासिक विग्रह होगा आत्म पर विश्वास। युद्ध भूमि का सामासिक विग्रह होगा युद्ध के लिए भूमि। मुंह मांगा का सामासिक विग्रह होगा मुंह से मांगा। हथकड़ी का सामासिक विग्रह होगा हाथ के लिए कड़ी आदि। तो इस समास की यही पहचान है कि इसमें कारक चिन्हों का लोप हो जाता है। कारक चिन्ह क्या होते हैं? को, से, के लिए, का, के, की, में, पर आदि, ये कारक चिन्ह होते हैं।
समास का चौथा भेद है कर्मधारय समास। जिस समास में पूर्व पद यानी कि पहले वाला पद विशेषण और उत्तर पद यानी कि बाद वाला पद विशेष्य हो, कर्मधारय समास कहलाता है। इसमें भी उत्तर पद प्रधान होता है। विशेषण वो शब्द होते हैं जो किसी की विशेषता बताते हैं और विशेष्य जिस किसी की भी विशेषता बताई जा रही है वो विशेष्य कहलाता है। जैसे उदाहरण से समझिए, काली मिर्च, इसका सामासिक विग्रह होगा काली है जो मिर्च, यानी कि काली इसमें विशेषण है और मिर्च जिसकी विशेषता बताई जा रही है कि वो काली है, वो क्या है, विशेष्य है। सद्गुण, सद यानी कि अच्छे हैं जो गुण। चंद्रमुखी, चंद्र के समान मुख वाली। नील कमल, नीले हैं जो कमल। योगदान, योग्य है जो दान। अब आपको दिख रहा होगा कि इसकी पहचान क्या है कि विग्रह करने पर दोनों पदों के बीच में है जो या फिर के समान आदि शब्द आते हैं तो वहां पे कर्मधारय समास होता है, जिसमें पूर्व पद विशेषण यानी कि जो विशेषता बता रहा है दूसरे पद की, वहां पे क्या होता है, कर्मधारय समास होता है। इसकी पहचान सामासिक विग्रह करने से अच्छे से हो जाती है, क्योंकि जब हम सामासिक विग्रह करते हैं तो दोनों पदों के बीच में है जो या फिर के समान आदि शब्द आते हैं। समास का पांचवा भेद है avyayeebhaw samaas. जिस समास में पूर्व पद यानी कि पहले वाला पद अव्यय हो, avyayeebhaw samaas कहलाता है। यह वाक्य में क्रिया विशेषण का कार्य करता है। अव्यय क्या होते हैं? अव्यय दो शब्दों के मेल से बना है, ए प्लस व्यय। इसका शाब्दिक अर्थ है जो व्यय न होता हो। यह अविकारी शब्द होते हैं, इन पर लिंग, वचन, कर्म आदि का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। यह वाक्य में क्रिया विशेषण का कार्य करता है। क्रिया विशेषण क्या होते हैं? जो क्रिया की विशेषता बताते हैं। जैसे वह धीरे धीरे चलता है, चलना क्रिया है और चलने की जो विशेषता बता रहे हैं वो है धीरे धीरे, यानी कि बंदा चल रहा है लेकिन धीरे धीरे चल रहा है, तो धीरे धीरे क्या है, क्रिया विशेषण है। इस समास की पहचान है कि इसमें पहला पद अनु, आ, प्रति, भर, यथा, यावत, हर आदि होता है। जैसे उदाहरण से समझिए, यथास्थान, इसका सामासिक विग्रह होगा स्थान के अनुसार। प्रतिदिन का सामासिक विग्रह होगा प्रत्येक दिन या फिर हर एक दिन। यथा संख्या का सामासिक विग्रह होगा संख्या के अनुसार। यथा समय का सामासिक विग्रह होगा समय के अनुसार। आजीवन का सामासिक विग्रह होगा जीवन भर। आमरण का सामासिक विग्रह होगा मरण तक आदि। तो यहाँ पे जितने भी एग्जाम्पल्स हैं सब में यथा, प्रति, आ आदि शब्द आए हैं। तो जहाँ भी आपको अनु, आ, प्रति, भर, यथा, यावत, हर शब्द दिखाई दे वहाँ आपका होगा avyayeebhaw samaas. लेकिन पहला पद होगा ये अनु, आ, प्रति, भर, यथा, यावत, हर, ये पहला पद होगा।
वहां पे होगा avyayeebhaw samaas. समास का छठा भेद है बहुव्रीहि समास। जिस समास में दोनों पदों के माध्यम से एक विशेष यानी कि एक तीसरा ही अर्थ निकल के आता है, वहां पे होता है बहुव्रीहि समास। जैसे उदाहरण से समझिए, महात्मा यानी महान आत्मा है जिसकी, अर्थात ऊंची आत्मा वाला। ऐसे ही मक्खी चूस का सामासिक विग्रह होगा बहुत कंजूस व्यक्ति। इसमें देखिए दो पद हैं, मक्खी और चूस, लेकिन कभी भी हमारा मतलब मक्खी या चूसने से नहीं होता, इसका तीसरा मतलब निकल के आता है बहुत कंजूस व्यक्ति। जब भी हम मक्खी चूस शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो हमारा सीधा सीधा अर्थ होता है बहुत कंजूस व्यक्ति से। इसी तरह से नीलकंठ का सामासिक विग्रह होगा नीला है जिसका कंठ, अर्थात शिवजी। गिरिधर, गिरी को धारण करने वाले, अर्थात श्री कृष्ण। लंबोदर, लंबा उदर है जिनका, अर्थात गणेश जी आदि। लेकिन आपको बहुव्रीहि समास और कर्मधारय समास में कंफ्यूज नहीं होना है, इनके बीच में अंतर है। बहुव्रीहि समास में कोई भी पद प्रधान नहीं होता, सीधा तीसरा अर्थ निकल के आता है, लेकिन कर्मधारय समास में दूसरा पद प्रधान होता है और उसमें एक पद विशेषण होता है और दूसरा पद विशेष्य होता है। पहला पद दूसरे पद की विशेषता बता रहा होता है, जबकि यहाँ पे दोनों ही पदों को छोड़कर एक तीसरा अर्थ निकलता है। तो जहाँ तीसरा अर्थ निकले वहाँ बहुव्रीहि समास है, जहाँ तीसरा अर्थ ना निकले वहाँ कर्मधारय समास है। अब समास से संबंधित ऐसे प्रश्न हैं जो बार-बार हरियाणा से रिलेटेड या फिर अदर स्टेट्स सेंट्रल से रिलेटेड कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार-बार पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाते रहेंगे, तो आप इन्हें ध्यान से देखिएगा। छप्पे शब्द में समास है। छप्पे पढ़ने से ही आपको एक संख्यावाचक शब्द का बोध हो रहा है, तो यहाँ पे आपका होगा dwigu samas. आपका अगला प्रश्न है, इकलौता शब्द में समास है। कौन सा समास है? देखिए इकलौता, इक का मतलब होता है एक, यानी कि यहाँ पे समास का जो पहला पद है वो संख्यावाचक है, तो जिस समास का पहला पद संख्यावाचक होता है वह होता है dwigu samas. आपका अगला प्रश्न है, सिरदर्द शब्द में समास है। सिरदर्द का सामासिक विग्रह होगा सिर में दर्द। यहाँ पे में कारक चिन्ह का लोप हुआ है, तो यहाँ पे आपका आंसर होगा tatpurus samas. आपका अगला प्रश्न है, ग्रामवासी शब्द में समास है। ग्रामवासी का सामासिक विग्रह होगा ग्राम का वासी, तो यहाँ पे आपका समास होगा tatpurus samas.
आपका अगला प्रश्न है, निम्न शब्द में कौन सा समास है? आपके लिए शब्द है यथोचित। यथोचित का सामासिक विग्रह होगा यथा उचित। यहाँ पे पहला पद यथा आया है, जो कि पहचान है avyayeebhaw samaas की। आपका आंसर होगा avyayeebhaw samaas. आपका अगला प्रश्न है, निम्न शब्द में कौन सा समास है? आपका शब्द है पदच्युत। पदच्युत का सामासिक विग्रह होगा पद से च्युत। इसमें से का लोप हुआ है, से एक कारक चिन्ह है, तो यहाँ पे आपका आंसर होगा tatpurus samas. आपका अगला प्रश्न है, निम्न शब्द में कौन सा समास है? आपका शब्द है मार्ग व्यय। मार्ग व्यय का सामासिक विग्रह होगा मार्ग का व्यय। तो यहाँ पे का एक कारक चिन्ह है जिसका यहाँ पे लोप हुआ है, तो आपका आंसर होगा tatpurus samas. आपका अगला प्रश्न है, निम्न शब्द में कौन सा समास है? आपका शब्द है चतुर्भुज। चतुर्भुज का सामासिक विग्रह होगा चार है भुजाएं जिसकी, अर्थात विष्णु भगवान। तो वह समास जिसमें कोई भी पद प्रधान ना हो और एक तीसरा अर्थ निकल के आए, वहां होता है बहुब्रीहि समास। आपका अगला प्रश्न है, निम्न शब्द में कौन सा समास है? आपका शब्द है रामानुज। रामानुज का सामासिक विग्रह होगा राम का अनुज। इसमें का कारक चिन्ह का लोप हुआ है, तो यहाँ पे होगा tatpurus samas. आपका अगला प्रश्न है, निम्न शब्द में कौन सा समास है? दाल रोटी या दाल भात। इसका सामासिक विग्रह होगा दाल और रोटी या दाल और भात। इसमें द्वंद्व समास है क्योंकि और आ गया और दोनों ही शब्द स्वतंत्र रूप से अपना अर्थ रखते हैं। दाल और रोटी, दाल और भात, यहाँ पे द्वंद्व समास है। आपका अगला प्रश्न है, निम्न शब्द में कौन सा समास है? शब्द है जन्मांध। सामासिक विग्रह होगा जन्म से अंधा, तो यहाँ पे आपका आंसर होगा tatpurus samas.
आपका अगला प्रश्न है, निम्न शब्द में कौन सा समास है? आपका शब्द है पतझड़। पतझड़ का अर्थ होता है वह ऋतु या वह मौसम जिसमें वृक्ष अपने पत्ते झाड़ देते हैं। तो यहाँ पे एक तीसरा अर्थ निकल के आ रहा है, तो आपका आंसर होगा बहुव्रीहि समास।
आपका अगला प्रश्न है, निम्न शब्द में कौन सा समास है? शब्द है जल राशि। जल राशि का सामासिक विग्रह होगा जल के लिए राशि। यहाँ पे के लिए क्या है, एक कारक चिन्ह है, तो जहाँ पे कारक चिन्हों का लोप होता है वहां होता है tatpurus samas.
आपका अगला प्रश्न है, निम्न शब्द में कौन सा समास है? शब्द है चौराहा, यानी कि चार राहों का समूह, चार रास्ते जहाँ पे आके मिल जाते हैं उसको बोलते हैं चौराहा। तो यहाँ पे संख्यावाचक पद है तो आपका आंसर होगा द्विगु समास। आपका अगला प्रश्न है, अष्टाध्यायी में कौन सा समास है? अष्टाध्यायी का सामासिक विग्रह होगा आठ अध्यायों का समूह। तो इसमें प्रथम पद संख्यावाचक है तो आपका आंसर होगा द्विगु समास। आपका अगला प्रश्न है, अंधकार युक्त में कौन सा समास है? अंधकार युक्त का सामासिक विग्रह होगा अंधकार से युक्त। इसमें करण तत्पुरुष है, क्योंकि इसमें से का लोप हो रहा है तो यहाँ पे जो कारक है वो करण कारक है, तो आपका आंसर होगा tatpurus samas.
आपका अगला प्रश्न है, यथा संख्या में कौन सा समास है? ध्यान से देखिए, यथा संख्या में एक पहला पद है यथा। यथा जहां पे पहला पद हो वो पहचान है avyayeebhaw samaas की, तो आपका आंसर होगा avyayeebhaw samaas. इसका सामासिक विग्रह होगा संख्या के अनुसार।
आपका अगला प्रश्न है, जन्म मरण में कौन सा समास है? जन्म मरण का सामासिक विग्रह होगा जन्म और मरण, और यहाँ पे योजक शब्द आया है जो इन दोनों पदों को जोड़ रहा है, तो जहाँ पे और शब्द आता है वहां होता है द्वंद्व समास, और दोनों ही पद इसमें प्रधान है। आपका अगला प्रश्न है, कमल नयन में कौन सा समास है? कमल नयन का सामासिक विग्रह होगा कमल के समान नयन, यानी कि यहाँ पे कर्मधारय समास है, क्योंकि कमल विशेषता बता रहा है, नयन यानी कि आंखों की, तो प्रथम पद विशेषण है और दूसरा पद विशेष्य है, ये होता है कर्मधारय समास में। आपका आंसर होगा कर्मधारय समास। आपका अगला प्रश्न है, सप्ताह में कौन सा समास है? सप्ताह का सामासिक विग्रह होगा सात दिनों का समूह। प्रथम पद संख्यावाचक है तो यहाँ पे आपका आंसर होगा द्विगु समास। आपका अगला प्रश्न है, धर्माधर्म में कौन सा समास है? धर्माधर्म का सामासिक विग्रह होगा धर्म और अधर्म। धर्म और अधर्म दोनों ही स्वतंत्र रूप से अपना अर्थ रखते हैं और दोनों के बीच और संयोजक शब्द का लोप हो रखा था, तो यहाँ पे आपका आंसर होगा द्वंद्व समास।
अब हैं बहुब्रीहि समास के कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण, ध्यान से देखिएगा क्योंकि हो सकता है किसी शब्द का आपको तीसरा अर्थ ना पता हो, तो आप ध्यान दीजिएगा। पहला है चक्रपाणि। चक्र है पाणी में जिसके, अर्थात विष्णु भगवान। पाणी का अर्थ होता है हाथ, जिन्होंने हाथ में चक्र धारण किया हुआ है। जैसे नेक्स्ट है चक्रधर, चक्र को धारण करने वाले अर्थात विष्णु भगवान। महावीर, महान वीर है जो, अर्थात हनुमान जी। प्रधानमंत्री, मंत्रियों में प्रधान है जो, अर्थात प्रधानमंत्री। पंकज, पंक होता है कीचड़, पंक में जो पैदा हो अर्थात कमल। अनहोनी, न होने वाली घटना यानी कि कोई विशेष घटना, उसको बोलते हैं अनहोनी। अनहोनी में भी बहुव्रीहि समास होता है। निशाचर, निशा में विचरण करने वाला अर्थात रात्रि में जो घूमते हैं, इसका तीसरा अर्थ है राक्षस। चौलड़ी, चार है लड़ियां जिसमें अर्थात माला। चंद्रमौली, चंद्र है मौली पर जिनके अर्थात शिवजी। विषधर, विष को धारण करने वाला अर्थात सर्प। मृगेंद्र, मृगों का इंद्र अर्थात सिंह। अब है घनश्याम, घन यानी कि बादलों के समान जो काला है, श्याम रंग होता है काला रंग, तो बादलों के समान जो काला है अर्थात श्री कृष्ण। मृत्युंजय, मृत्यु को जीतने वाला, मृत्युंजय होता है मृत्यु को जीतने वाला अर्थात शिवजी। खगेश, खगों का ईश है जो अर्थात गरुड़ देव। कपीश, कपीश हनुमान जी को बोलते हैं। कपीश का अर्थ है कपियों में है जो ईश अर्थात हनुमान जी। गोपाल, गो का पालन करने वाला अर्थात गायों का पालन करने वाला श्री कृष्ण भगवान। चंद्रभाल, चंद्रमा है भाल पर जिनके अर्थात शिव जी। जलज, जल में उत्पन्न होता है जो अर्थात कमल। जलद, जल देता है जो वह है बादल। वज्रायुध, वज्र है आयुध जिनका, वज्र है आयुध जिनका यानी कि वज्र जिनका हथियार है अर्थात इंद्र भगवान। वीणा पाणी, वीणा है पानी में जिसके, पानी का अर्थ होता है हाथ यानी कि जिनके हाथ में वीणा है अर्थात सरस्वती माँ। तो ये सारे ही एग्जाम्पल बहुत महत्वपूर्ण हैं, आपको अच्छे से याद करने हैं। ये बहुव्रीहि समास के उदाहरण हैं।
अगला प्रश्न आपके लिए है, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा समास है? आपके लिए तीन शब्द हैं, तिरंगा, प्रतिकूल और तन मन धन। इसका आंसर आप हमें कमेंट्स में लिखकर बताएं।
Thank you for watching our video. Please subscribe our channel Study Zone for new updates and preparation of upcoming exams. नीचे दिए हुए लिंक पर जाकर आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। And again thanks a lot.